Hi guys, how are you? I am Gunjan, you are watching BrainStorming session. तो water जो है ये डिफरेंट फॉर्म में अकर होता है। एक WATER VAPOR, aqueous water, clouds और उसके बाद आइस और snow. तो ये जो सभी फॉर्म है ये डिफरेंटली रिएक्ट करते हैं solar radiation को, या फिर एटमॉस्फेयर के टेम्परेचर को एक्चुअली ये डिफरेंटली कंट्रीब्यूट करते हैं। तो हम ये अभी डिस्कस करने वाले हैं। आपको पता है कि GREEN HOUSE EFFECT में क्या होता है कि इनकमिंग जो solar radiation है उसे GREEN HOUSE GASES absorb नहीं करते हैं, लेकिन इंटरेस्टिंगली जो WATER VAPOR है वो क्या कर सकता है, इनकमिंग solar radiation को एब्सॉर्ब कर सकता है। और WATER VAPOR one of the most important component है जो इनकमिंग शॉर्ट वेव radiation को एब्सॉर्ब कर सकता है। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। और इवन जो आउटगोइंग radiation होते हैं जिन्हें GREEN HOUSE GASES absorb करते हैं, तो WATER VAPOR क्या है, एक one of the important GREEN HOUSE GAS है और वो क्या कर सकता है कि आउटगोइंग radiation को भी एब्सॉर्ब कर सकता है। तो इसका मीनिंग क्या हो रहा है, WATER VAPOR incoming solar radiation को भी एब्सॉर्ब करता है और आउटगोइंग radiation को भी एब्सॉर्ब करता है। तो इस तरीके से WATER VAPOR other GREEN HOUSE GASES से क्या है, डिफरेंट है। एटमॉस्फेयर में जो कॉन्सेंट्रेशन है WATER VAPOR का वो काफ़ी चेंज होता है। एक्सट्रीमली कोल्ड रीजन में ये अराउंड 0.01% हो सकता है और जहाँ पे एक्चुअली टेम्परेचर अराउंड 32 डिग्री सेल्सियस है वहाँ पे 3 टू 4% तक एक्चुअली क्या हो सकती है, WATER VAPOR हो सकती है। और इंटरेस्टिंगली GREEN HOUSE EFFECT के लिए सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किसका होता है, ये WATER VAPOR का ही होता है। क्लियर स्काइज में ये 36 टू 66% हो सकता है और जब clouds होते हैं तो ये 66 टू 85% एक्चुअली क्या कर सकता है, GREEN HOUSE EFFECT को कंट्रीब्यूट कर सकता है। अभी आपको क्या समझना है, WATER VAPOR फीडबैक। आपको पता है कि ऑनगोइंग फिनोमिनन कौन सा है हमारे पास, GLOBAL WARMING। तो GLOBAL WARMING में टेम्परेचर इंक्रीज होगा और टेम्परेचर के बाद एवापोरेशन एक्चुअली क्या होगा, इंक्रीज होगा, और एवापोरेशन ज़्यादा होगा तो क्या होगा, WATER VAPOR का ज़्यादा प्रोडक्शन होगा। तो और आपको पता है कि WATER VAPOR क्या है, एक्चुअली एक GREEN HOUSE GAS है। तो ये फर्दर क्या करेगा, GLOBAL WARMING को कंट्रीब्यूट करेगा। मीन्स इंक्रीज WATER VAPOR क्या कर रहा है, GLOBAL WARMING को एक्सेलरेट कर रहा है। This process is known as WATER VAPOR feedback. तो ये तो water हो गया, लेकिन हम देखते हैं कि क्लाउड कैसे रिएक्ट करते हैं solar radiation के लिए। तो जो इंसोलेशन आता है, इनकमिंग solar radiation आते हैं, वो 27% क्या करता है, रिफ्लेक्ट करता है। Clouds are absorber as well as reflectors of the incoming solar radiation. But overall cumulative impact क्या होता है कि ओवरऑल 27% जो radiation है, इनकमिंग solar radiation है, उन्हें क्लाउड क्या करता है, रिफ्लेक्ट करता है। मीन्स अगर क्लाउड कवर ज़्यादा रहेगा तो हमारा टेम्परेचर क्या हो सकता है, डिक्रीज हो सकता है। तो क्लाउड जो है वो इनकमिंग solar radiation को रिफ्लेक्ट करते हैं और WATER VAPOR से ये काफ़ी डिफरेंटली रिएक्ट करते हैं इनकमिंग solar radiation को। अब water का और एक फॉर्म है, दैट इज आइस। तो आइस जो है ये क्या करता है, एक्चुअली इनकमिंग solar radiation को रिफ्लेक्ट करता है।
Ice known to have highest albedo on earth, means जो इनकमिंग solar radiation आएगा एक्चुअली सन से अर्थ सरफेस पे, उसे आइस क्या कर सकता है, रिफ्लेक्ट कर सकता है। और आइस का ALBEDO कितना होता है, 98%। मीन्स 100 यूनिट अगर आ रहे हैं सन से तो 98% radiation back to the space reflect कर सकता है। तो इस तरीके से आइस रिएक्ट करता है इनकमिंग solar radiation को। और इस तरीके से आइस WATER VAPOR से या फिर क्लाउड से काफ़ी डिफरेंटली रिएक्ट करता है इनकमिंग solar radiation को। ये क्या होता है, रिफ्लेक्टर होता है इनकमिंग solar radiation का। और जो जितना आइस कवर है अर्थ सरफेस पे वो कितना रिफ्लेक्ट करता है एक्चुअली solar radiation को, इनकमिंग solar radiation को 2% रिफ्लेक्ट करता है। अगर ऐसा हुआ आगे चल के कि आइस कवर कम हुआ तो क्या होगा कि ये 2% जो रेडिएशन है वो एटमॉस्फेयर में ही रह जाएंगे और ये क्या करेंगे, फर्दर GLOBAL WARMING को हेल्प करेंगे, GLOBAL WARMING को एक्सेलरेट करेंगे, ऐसा हम बोल सकते हैं। इसलिए आइस कवर मेंटेन रहना ये इम्पॉर्टेंट है हमारे एटमॉस्फेयर के टेम्परेचर के लिए। तो जो एक्वियस फॉर्म है WATER का वो क्या कर सकता है, ये बड़े लेवल पे क्या कर सकता है, solar radiation को एब्सॉर्ब करता है और इस एब्सॉर्प्शन की वजह से क्या होता है, WATER VAPOR में कन्वर्ट हो जाता है इस हीटिंग की वजह से। बट जो WATER एक्वियस फॉर्म में है वो एब्सॉर्ब करता है solar radiation को। WATER VAPOR क्या करता है, incoming and outgoing solar radiation को एब्सॉर्ब करता है। बट आइस क्या होता है एक्चुअली, रिफ्लेक्टर होता है और clouds भी क्या होते हैं, रिफ्लेक्टर होते हैं। तो इस तरीके से WATER के जो डिफरेंट चार फॉर्म है वो डिफरेंटली रिएक्ट करते हैं incoming and outgoing solar radiation को। So that was our topic on water vapour as biggest contributor to greenhouse effect, and we also discuss about different form of the water and how they react to incoming and outgoing solar radiation. Thanks for watching brainstorming session. Also subscribe the channel.